हेलो एवरीवन तो आज मैं जा रही हूँ घर क्योंकि माँ बुलाई तो घर जाना ही पड़ेगा। और इधर देखिए मेरे आगे इतने सारे बत्तख के बच्चे तो अभी फटाफट से चलते हैं बस स्टैंड, वहीं से बस पकड़नी है मुझे। अभी जस्ट पहुँचे हैं बस स्टैंड और अब चलते हैं घर। और मैं बहुत दिन से घर नहीं गई हूँ तो माँ बुलाई तो मैं निकल पड़ी घर के लिए। घर जाने की खुशी ही कुछ और है। और अभी मैं पहुँच चुकी हूँ चौक चौक से मुझे पैदल जाना पड़ेगा गाँव की ओर मतलब मेरा घर कम से कम डेढ़ किलोमीटर है तो कोई मुझे लेने नहीं आए तो मैं पैदल ही निकल गई। ज़्यादा दूर तो नहीं है, बस ऐसे धीरे धीरे मैं पैदल के ही निकल गई। और इधर देखिए गाँव का नज़ारा, ऐसे अभी का टाइम पे सरसों का खेत मतलब बहुत अच्छा दिखता है और बहुत सुकून वाली फीलिंग आती है, बचपन वाली याद आ गई। और ये फूल मैंने भाभी लोगों के घर के बाहर लगा हुआ था तो मैं माँ के लिए लेके जा रही हूँ। और घर पहुँचते ही माँ मुझे सारा फूल दिखा रही थी और क्योंकि माँ को बहुत ज़्यादा पसंद है फूल और देख सकते हैं इतना फूल है और भी फूल है। उधर माँ है और यहाँ घर पहुँचते ही मैं बैग भी नहीं रखी हूँ, कपड़ा भी चेंज नहीं की हूँ और ये लाहर उधर बाहर पे पापा दोनों रखे हुए थे तो वही भी खाने स्टार्ट कर दिए। मम्मी बोल रही कि पहले चेंज कर लो, इसके बाद बाद में खाते रहना। तो बोले ठीक है।